मैं pratap chandra sarangi ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
30 मई को राष्ट्रपति भवन के परिसर में खुले आसमान के नीचे हो रहे शपथ ग्रहण समारोह की शुरुआत नरेंद्र मोदी के दूसरी बार पीएम पद की शपथ लेने के साथ हुई। पीएम मोदी के बाद उनके मंत्रिमंडल के सभी 57 मंत्रियों ने एक एक कर शपथ ली। लेकिन शपथ के लिए बुलाए गए जिस शख्स के लिए सबसे ज्यादा तालियां बजी, वो शख्स थे ओडिशा के मोदी कहे जाने वाले pratap chandra sarangi.
Shri pratap chandra sarangi.
Balasore Lok Sabha seat पर बीजू जनता दल के करोड़पति उम्मीदवार Rabindra kumar jena को हराकर लोकसभा पहुंचे झोपड़ी में रहने वाले प्रताप सारंगी को पीएम मोदी ने अपने मंत्रिमंडल में जब मंत्री बनाया तो शपथ के दौरान तालियों की गड़गड़ाहट गूंजती रही।
मैं pratap chandra sarangi ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं संघ के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा। मैं pratap chandra sarangi ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप में संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
सादगी पसंद प्रताप सारंगी शपथ लेने के बाद देखते ही देखते सोशल मीडिया पर भी छा गए। एक ट्विटर यूजर ने लिखा, जब आपके कार्य ही आपके परिचायक होंगे तो दुनिया नतमस्तक होगी आपके सामने। असली समाजवादी मंत्री बन गए। बदलाव की ओर बढ़ रहे राष्ट्र के लिए बड़ा समय है। एक और ट्विटर यूजर ने लिखा, ओडिशा का ये शख्स pratap chandra sarangi आज नरेंद्र मोदी की नई सरकार में मंत्री बन गए। संभवतः स्थानीय हैंडपंप से नहाने के साथ ये दिखा, अगर हम सुनना चाहें तो ये ऐसी तस्वीर है जो पूरी कहानी कहती है। bjp युवा मोर्चा के राष्ट्रीय सचिव अनूप एजे ने लिखा है, इस आदमी को ओडिशा का मोदी और असली आदमी कहा जाता है। मोदी जी के मंत्रिमंडल में नए मंत्री सारंगी जी पहले ही एक सनसनी बन चुके हैं। अब वो लुटियन के वामपंथियों के हमलों का सामना करेंगे, क्योंकि वो रायसीना की सत्ता संभालने वाले एक विनम्र जीवन जीने वाले bjp के व्यक्ति को पचा नहीं सकते हैं। एक ट्विटर यूजर ने लिखा, pratap chandra sarangi अब राज्य मंत्री हैं, यही लोकतंत्र की महानता है। एक ट्विटर यूजर ने लिखा, शपथ लेने के समय प्रताप सारंगी जी के लिए विशाल दहाड़ देखकर मैं आश्चर्यचकित था। ऐसी ही है सोशल मीडिया की ताकत। रात को उनकी सादगी की तस्वीरें वायरल हो गई। ऐसे निस्वार्थ नेताओं को नमन और ऐसे लोगों को अवसर देने के लिए नरेंद्र मोदी जी पर गर्व है। द हिंदू की पत्रकार निस्तुला हेबार ने ट्वीट कर लिखा है, balasore के सांसद प्रताप सारंगी के लिए सबसे बड़ी जयकार, जो एक पूस की झोपड़ी के नीचे रहते हुए चुनावी राजनीति में लड़े। bjp नेता शाजिया इल्मी ने ट्वीट कर कहा, वो एक छोटे से दो कमरे के मिट्टी के घर में रहते हैं, एक साइकिल के मालिक हैं और कुछ नहीं। ओडिशा के इस सामाजिक कार्यकर्ता को सलाम, जिसने एक अरबपति को हराया और अब मंत्री परिषद में मंत्री हैं। वो balasore से सांसद प्रताप सारंगी है। पीएम मोदी ने अपने मंत्रिमंडल में जब से प्रताप सारंगी को शामिल किया है, तभी से सोशल मीडिया पर कुछ इसी तरह की चर्चाएं हैं। प्रताप सारंगी की सादगी का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि जब उन्हें संसदीय दल की बैठक में शामिल होने के लिए दिल्ली जाना था तो उसकी तैयारी करते हुए एक तस्वीर सामने आई थी, जिसमें वो जमीन पर बैठकर एक अटैची में अपने सामान सहेज कर रख रहे हैं। विधायक रह चुके सारंगी अब मोदी सरकार में सूक्ष्म एवं लघु उद्योग मंत्रालय में राज्य मंत्री बने हैं। मंत्री बनते ही सारंगी ने मंत्रालय भी संभाल लिया, जिसकी उन्होंने कुछ तस्वीरें भी साझा की हैं।
Bharat की जनता ने अगले 5 वर्षों के लिए देश की बागडोर जिसके हाथों में सौंपी है, उस सरकार ने शपथ ग्रहण कर ली है। अभूतपूर्व परिणाम और अब है देश में नई सरकार। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में उनका मंत्रिमंडल भविष्य में भारत और भारत के भविष्य को तय करेगा।
The oath of office and secrecy administered to Prime Minister Narendra Modi and his new Council of Ministers. As vows are taken anew and congratulatory greetings exchanged, dedication is renewed. India looks forward to the future. We trust that governance will facilitate the fulfillment of the aspirations of nearly 1.3 billion Indians.
These are moments of celebration and bonhomie, and of course, a photo op. But knowing Modi ji's dedication and commitment to his goals, it will be back to work for him and his Council of Ministers sooner than we know. Much has been achieved in the last 5 years, but there is a long road ahead.
यादगार पल यादों में रहते हैं, तस्वीरों में मुस्कुराते हैं। आज के ऐसे ही क्षण कैमरों में सिमट रहे हैं। 26 मई 2014 भी एक यादगार दिन था और 30 मई 2019 को यादों में समेटने का यह अवसर। समय है तस्वीरों का।
The Prime Minister's new council and colleagues will stand strong and committed to ensuring that actions result from the Prime Minister's vision of a new India, while treating the salient features of the Indian Constitution as sacred. As any group of elected representatives begin a new tenure of governance anywhere in the world, there is a renewed energy and a desire to make a difference. And once again, words of wisdom inscribed at the base of the Jaipur column here at the forecourt of Rashtrapati Bhavan need to be shared. In thought, faith. In word, wisdom. In deed, courage. In life, service. So may India be great.
कहते हैं आस्था और विश्वास तर्क से ऊपर होते हैं। ये बात सही उतरती है जब लोग तर्क करते रहते हैं और आस्था जीत जाती है, विश्वास दृढ़ हो जाता है।
The foreign dignitaries and special invitees now being invited up for a photo opportunity over here with the President of India, Shri Ram Nath Kovind, and Prime Minister Narendra Modi. Of course, these are special moments for each and every Indian and for everybody present here, but also special moments for all those dignitaries who have graced this occasion. And as we capture on your screens moments of these memories, these leaders will take back with them these memories too, captured for posterity.
Bhutan के प्रधानमंत्री माननीय लोटे Tshering,
Dr. Lotay Tshering, Prime Minister of Bhutan.
Nepal के माननीय प्रधानमंत्री KP Sharma Oli,
Mr. Oli is the 38th Prime Minister of Nepal and one of our closest neighbors in terms of relationships.
Mauritius के माननीय प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जगन्नाथ।
As a founding member of BIMSTEC, India remains committed to deepening cooperation within BIMSTEC and regarding BIMSTEC as a gateway to the seas of the littoral states, as well as access to the landlocked member countries, Bhutan and Nepal.